नमस्कार दोस्तों तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि पीएटी का रेजल्ट कब तक आएगा और काउंसलिंग और कॉलेज़ेस कब तक आपको मिल जाएगे तो देखिए भी बार-बार मुझे ऐसे मेसेज़ेस कॉल सा रहा थे इसलिए मैंने ये वीडियो बनाना समझा ताकि सभी को पता चल जाए परिसान ना हो बच्चे रेजल्ट बहुत जल्दी आएगा देखिए मैं बता रहा हूं आपको कि किरपा कहां रुकी हुई है कहां रेजल्ट रुका हुआ है तो देखिए यहां पर अभी एक न्यूज आई है कि पीएटी के रेजल्ट मे आई गये यह समझके चलिए ना क्योंकि रेजल्ट में दिक्कत क्या रही है बच्चे रेजल्ट में दिक्कत इसलिए है कि जो रेजल्ट है वो जो आपने question answer आप लोगों ने जो objection लगाए हुए थे तो वो सुधार कर result बनाया जा रहा है सुधार कर result बनाया जा रहा है तो result में देरी इसलिए आ रही है बाकी इन्हों ने बोल दिया है कि बही बाकी तो सब ठीक ठाक है जल्दी result आ जाएगा तो टेंसन ना लें बाकी यदि आप चाहते कितना जाएगा कई बच्चे इस पर बार बार पूछते तो इसका वीडियो हमने पहले बनाया हुआ है आप जाके हमारे चैनल पर देख सकते तो आपको उस हिसाब से जो बच्चे है वो अपना डॉकुमेंट्स रेडी रखें क्या क्या डॉकुमेंट्स लगने इसका भी हमने वीडियो बनाया है और अधिक जानकरी के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल लिंक में नीचे दिया गया है TCM कोचिंग सागर TCM कोचिंग सागरी टेलीग्राम चैनल है इस पर आ आ जाएगा और देखिए क्यों नहीं आएगा यहां देखिए इन्हों ने जो नॉटिफिकेशन जारी किया था उस नॉटिफिकेशन में साब साब बोला था कि भाई कि किर्शी विश्व ध्यालों द्वारा सैक्षड जुलाई 2024 से प्रारंब होगा यानि जुलाई से सैक्षड सत्र प्रारंब कर दिया गया है और प्रवेश जो है यानि तीनों काउंसलिंग अगस्त के लाश्ट तक तीस अगस्त तक तीनों काउंसलिंग करवा दी जाएंगी तो इनके पास अभी वन मन्त का टायम है काफी टायम बच्चे बिल्कुल घबरानी की को नहीं है आप पिछले साल सोचिए आपका बारा जुलाई को तो पेपर ह हुआ था इस बार तो पेपर जल्ली हो गया कोई दिक्कत नहीं तो रजेल्ट आ जाएगा घबराईएगा नहीं नहीं मेरा कहना है अधर अपडेट्स के लिए आप टेलीग्राम जॉइन कर सकते टीसी एम कोचिंग सागर इतना लिखिएगा और कुछ अपडेट रहती है आपके इससे लिटेट तो वह हम वहाँ पर आपको अवगत कराते रहेंगे उससे ठीक है चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में जैहन जै भारत जै जैजवान जै किशान